सो गाइस यार फाइलली फ्रीफायर के तरफ से अपना यलो पोकर MP40 का रिडिम कोड निकलके आचुका है जो की देख सक्टो सक्सेसफुली मेरे मेल आइडी में मुझे मिल चुका और मैंने इसको क्लेम भी कर ले और आप सबी बंदों को अपना इस रिडिम कोड से यलो पोकर MP40 बिल्कुल फ्री में पर्मानेंट मिलने वाला है क्योंकि यह जो रिडिम कोड यह अल्लिमिटेट बंदों के लिए हम लोगों नहीं गडिना से रिक्वेस्ट करके लाया इसलिए आपके सामने मैं इस रिडिम कोड को एक बाल लाइब यूज करके दिखा दे रहा हूँ आपको यहां से पूरा का पूरा रिडिम कोड नोट हो जाएगा उसके बाद सबसे पहले आपको इस वीडियो को लाइक कर लेना है इस वीडियो को लाइक करने के बाद आपको तुरंट से चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद आपको इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में यह जो link पीन है, simply इस link पे tap करके आपको नए वाले चैनल पे जाके subscribe कर लेना है उस channel को भी, क्यूंकि guys यह जो redeem code है, यह दोनों नए चैनल से मर जो किया है, तो आप से ही बंदों को इस redeem code को note करने के बाद, यह वीडियो को like करके channel को subscribe कर लेना, उसके बाद आपको इसी वीडियो के comment section में जो link पीन है, उस link पे tap करके आपको नए वाले चैनल को भी subscribe कर लेना, उसके बाद directly redeem section वाले site पे जाके redeem code को fill up करके confirm पे tap कर देना आपका congratulations आजाएगा, और आप में से बहुत सारे बंदे एक common mistake कर देते, जिस वज़े से उनका redeem code work नहीं कर पाता है, उनको अपने reward नहीं मिल पाता है, वो लोग करते क्या है कि redeem code को note करने के बाद, वो लोग वीडियो को like करके channel को subscribe कर लेते, लेकिन जो हम लोगोंने comment section में link pin करके रखा, उस link पे tap करके वो लोग नहीं वाले channel को जाके subscribe भी नहीं करते, जिस वज़े से उनका redeem code एक्टिवेट ही नहीं होता है, तो आप लोग प्लीज ऐसी गलती मत करना, आप से भी बंदे redeem code को note करने के बाद, वीडियो को like करके channel को subscribe कर लेना, उसके बाद साइट प क्या रहा है कि free fire का जो sites है, वो थोड़ा बहुत issues कर रहा है, यूज करने में, उसमें अपना redeem section वाला site भी थोड़ा बहुत server problem के वज़े से काफी सारे बंदों के साथ करता क्या है, कि जब वो लोग redeem code को use करते, तो उनका पीना server के problem को ज़े से error आ जाता है, तो वैसे condition में आपको बस थोड़ी देर wait कर लेना, और थोड़ी देर wait करने को आज वापस से site पे आके इस इरिम code को use कर लेना, उसके बाद कोई भी problem हो, तो description box में इंस्टाइराम कर लें, कि वापन सुरूँ